इस आईसी को हीट करने से या इस आईसी के पास कंपोनेंट शॉर्ट हो जाने के से ऑटो पोर्ट बन रहा है, तो आप ये समझ लो कि ऑटो पोर्ट क्यों बन रहा है। ऑटो पोर्ट का सबसे
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
So hi my YouTube family, कैसे हैं आप सभी लोग? यार मेरा नाम है Devratn Agrawal और आशा करता हूं कि आप अपने घर में बैठ के स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और इस वीडियो को एंजॉय करेंगे और कुछ मोटिवेशन के साथ नॉलेज लेंगे, कुछ हौसला लेंगे और कुछ कहीं ना कहीं जोश लेंगे। क्योंकि दोस्तों जोश के साथ में काम शुरू करना है यार, जोश के साथ दिन शुरू करना है, क्योंकि जोश नहीं है तो फिर तुम मुर्दा हो, तुम मर गए हो, तुम मिट गए हो मेरे भाई। <laughs> चलो ये वीडियो आपको मैं बताता हूँ। ये वीडियो है poco M3 या Redmi 9 Power या इस तरह के फ़ोनों में आने वाले एक जैसे सोल्यूशन। मतलब दोस्तों कि सर मेरा ऑटो पोर्ट बन रहा है, फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है और मेरा ऑटो पोर्ट बन रहा है। अब बहुत सारे लोगों ने वीडियो बनाया है, बहुत सारे लोगों ने अपने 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 तर्क दिए हैं, बहुत सारे लोगों ने चीज़ों को एक्सप्लेन किया है बहुत अच्छी तरीके से। बहुत ये मैं भी सारी चीज़ें देखता हूँ, मुझे भी बहुत अच्छा लगता है, उनको लाइक करता हूँ, उस पर कमेंट करता हूँ। पर मैं बात करूँ, चलो अब मैं इस चीज़ को क्या समझ समझा और मैं उस समझ के साथ मैं आपको क्या बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में मेरे इस मेहनत के लिए और इस वीडियो में आने वाले आपके सोल्यूशन के लिए एक लाइक तो बनता है और एक कमेंट बनता है। और दोस्तों यहाँ पे मैं बात करता हूँ, आप देखते होंगे कि बहुत सारे लोग सिर्फ एक छोटा सा वीडियो बनाते हैं कि अगर आपके पास एक फ़ोन आए जो आपका ऑटो पोर्ट बना रहा है, या फिर आपके पास एक Redmi 9 Power या इस तरह का कुछ फ़ोन आए, या आपका poco M3 या ऐसा कुछ कोई भी एक सेट आए जिसके अंदर आप अपना नेटवर्क की एक छोटी सी आईसी, ध्यान दीजिएगा, नेटवर्क की इस इस जगह पर, ये सिम के नीचे वाली जगह पर आप हीट दे रहे हैं। यहाँ पर आप वो बोलेंगे कि भैया पतरा लगा, तुम सिर्फ हीट दे दो, तुम्हारा सेट चालू हो जाएगा। तो बहुत सारे लोगों ने कहा है कि भैया तुम्हें इस आईसी को निकाल कर इसके सारा लाइन चेक करना पड़ेगा। बहुत लोगों ने कहा है कि इसका ये कैपेसिटर शॉर्ट हो जाता है तो ये कैपेसिटर तोड़ दो, ये कैपेसिटर निकाल दो। बहुत सारे लोग अपनी अपनी अलग अलग बातें करते हैं। पर अब बात करते हैं डिटेलिंग की, अब बात करते हैं लॉजिक की, अब बात करते हैं कि ऐसा होता क्यों है, और बात करते हैं कि इस नेटवर्क की एपीटी मॉड्यूलेटर, जिसको हम एवरेज पावर ट्रैकिंग कहते हैं, या हम बात करें एक ऐसी आईसी जो सिर्फ पीएफओ के 4G PFO को एक पावर दे रही है, एक तरह से एक पावर आईसी है, तो एक 4G PFO की पावर आईसी है। सो ये क्या ऐसा काम कर रही है कि ये ऑटो पोर्ट बना दे रही है। तो चलो आप लॉजिक समझते हैं छोटे, बिल्कुल छोटे से वीडियो में, कम शॉर्ट वीडियो में, और ज़्यादा नॉलेज लेते हैं। दोस्तों मैं आप कभी भी अगर लाइनों का अच्छा नॉलेज लेंगे तो ये सारी चीज़ें आपके लिए बहुत ईजी हो जाएंगी। अब अगर इस आईसी को हीट करने से या इस आईसी के पास कंपोनेंट शॉर्ट हो जाने के से ऑटो पोर्ट बन रहा है, तो आप ये समझ लो कि ऑटो पोर्ट क्यों बन रहा है। ऑटो पोर्ट का सबसे बड़ा रीज़न ये होता है, ऑटो पोर्ट बहुत कारणों से बनते हैं। देखिए बहुत ज़्यादा कारण होते हैं, एक भी कारण नहीं है। मैं ये बोल दूंगा ई यूएफएस को वोल्टेज मिलना छूट रहे हैं तो भी ऑटो पोर्ट बन सकता है, रैम के वोल्टेज के कारण भी बन सकता है, बहुत सारे हैं, सीपीयू की वजह से भी ऑटो पोर्ट बन सकता है, बहुत सारे अदर अदर रीजन है, सॉफ्टवेयर की वजह से बन सकता है। बट अगर हार्डवेयर में ऑटो पोर्ट बन रहा है किसी एक थर्ड आईसी की वजह से, जिसका ना रिलेशन सीपीयू से है, ना रिलेशन ईएमएमसी से है, ना रिलेशन पावर से है, ये तो अपना ही एक आईसी है, पावर है, जो एक चार वोल्टेज का इनपुट लेता है और वन पॉइंट एट वोल्टेज की एक ई वन पॉइंट एट वोल्टेज का एक वीडीडी लेता है, एक ई एन के रूप में। अगर मैं बोलूँ ई एन, हालांकि मैं ई एन नहीं बोल रहा, पर मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर कह रहा हूँ। और आउटपुट में ये आपको एक वी पी ए ए पी टी आपको एक लाइन निकाल रहा है, जो एक तरह का आपको फोर जी के रिक्वायरमेंट के हिसाब से वोल्टेज आउट करता है। तो अगर इस आईसी पे मैं बात करूं, इस आईसी को अगर मैं जूम करूं और इस आईसी का सर्किट जानूं, तो देखिए ये इस आईसी का सर्किट है। इस आईसी का सर्किट अगर पूरा आपको सीखना है तो मुझे एक कमेंट करो इस वीडियो में। मुझे अगर कसम से बहुत अच्छे कमेंट देखने को मिले तो मैं इस आईसी का पूरा डिटेलिंग पैड वाइज एक वीडियो बना दूंगा और ये आप लोगों के लिए बहुत एक अच्छी बात होगी। हालांकि इसका एक डाटा शीट बना के मैं आज ही अपने ग्रुप में डालने वाला हूँ। सो दोस्तों आप नोटिस कीजिएगा यहाँ पर आपको क्या क्या देखने को मिल रहा है। तो मैं हालांकि इसको थोड़ा छोटा सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूं यहां पर। तो आप देखिए कि यहां पर भी आपको, तो आप देखिए यहां पर आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा, नोटिस कीजिएगा दोस्तों। तो देखिए यहाँ पर आपको चार वोल्टेज देखने को मिल रहे हैं, ये भी चार वोल्टेज है स्विचिंग के साथ कनेक्टेड है। यहाँ पे आपको ग्राउंड देखने को मिल रहा है स्विचिंग के साथ। अब यहाँ पे आपको V D D one point eight है, तो ज़्यादा ना बता के, क्योंकि ये वाली लाइन तो आपकी आउटपुट में जा रही है और ये सारी लाइन आपकी आउटपुट में है, ये आपका ग्राउंड है, ये आपका ग्राउंड क्या है और ये आपकी आर एफ एफ डाटा है। सो बेसिकली R F F E data है। तो ये यहाँ पर आपका, इसको मिपी डाटा है, आर एफ डाटा जो कि सी पी यू से आता है। सो ना इसमें कहाँ दिक्कत होती है ओवरऑल जिसकी वजह से ऑटो पोर्ट बनता है, तो वो दिक्कत वाला पॉइंट होता है ये वन पॉइंट एट वाला। ये वन पॉइंट एट वाला पैड ही है जो दिक्कत कर रहा है और ये ओवर हीटिंग या किसी भी तरीके से पानी चले जाना, तो यहाँ पर क्या होता है, ये रीज़न क्यों आप नोटिस करोगे, ये लाइन आपको आ रही है यहाँ पर, जैसे बहुत कॉमन सप्लाई जिसको हम बोलते हैं V R E G V reg L nine A, और एल नाइन ए इस सेट में अगर मैं बात करूं, यहाँ पर ये लाइन बहुत सारे लाइनों पर कनेक्ट हो रही है, क्योंकि ये बेसिकली एक वन पॉइंट एट की वो लाइन है जो ई एम सी को भी मिल रही है, जो सी पी यू को भी मिल रही है। अगर मैं इसको फिलहाल यहाँ से बताऊं, फिर मैं बताता हूं कहाँ कहाँ से कितने पेजेस में जा रही है। तो आप नोटिस कीजिएगा, यहाँ पर मैंने इसका एक बिटमैप ओपन किया हुआ है। अब इस बिटमैप पे आप नोटिस कीजिए, मैंने यहाँ पर थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे जूम करके दिखाता हूँ।
ये देखिए यहाँ पर इस कंपोनेंट पे मुझे 1.8 वोल्टेज, सो ये जो कैपेसिटर है दोस्तों, ये जो कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर मेरा 1.8 वाला कैपेसिटर है, ठीक है। तो ये जो कैपेसिटर है दोस्तों, ये वाला कैपेसिटर, ये मेरा 1.8 वाला कैपेसिटर है। और ये कैपेसिटर आप देखिए, अब आप नोटिस कीजिए कि कितनी जगह पर कितनी सारी लाइनों से कनेक्टेड है। तो यहाँ पर मैं इसका सोल्यूशन देता हूँ। देखिए यहाँ पर इस आईसी में भी जा रहा है, इस आईसी में भी जा रहा है। आप देखिए यहाँ पर ये वाली जो लाइन है कितनी पैडों से सीपीयू से कनेक्टेड है। ये वाली लाइन देखिए, ये आपका एमएमसी के साथ जुड़ा हुआ है, यूएफएस के साथ जुड़ा हुआ है। और अगर मैं बात करूंगा तो यही रीज़न होता है क्योंकि ये एक तरह से इसका, इसको वी सी सी क्यू, अगर मैं बात करूं इसका वी सी सी क्यू है। और आपको भी पता होगा एमएमसी में अगर वी सी सी क्यू ना आए तो फिर पावर तो वोल्टेज नहीं दे रहा है, तो सीपीयू को लगता है कि एमएमसी या यूएफएस कनेक्ट ही नहीं है और इसलिए वो उसको ऑटो पोर्ट बना देता है, ठीक है। तो आप नोटिस कीजिएगा यहाँ पर आप देखिए कितनी सारी जगह पे जा रहा है, कितनी सारी जगह पे जा रहा है। और अगर मैं इसको डायग्राम से एक्सप्लेन करूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप जैसे कि ये देखिए ये इसका R F F E data है। और आप जैसे कि यहाँ पर देखिए मैंने इसको कनेक्ट किया और आप देखिए ये इसके एम एम सी में भी जा रहा है, ये देखिए। सो यहाँ पे कनेक्ट किया, अब मैं इसको आगे बढ़ाऊंगा, ये देखिए बहुत अलग-अलग जगह पे यहाँ पर ये जा रहा है। ये देखिए यहाँ पर एक डाउनलोड मोड वाली लाइन पे भी आपको ये लगा हुआ है, इसमें भी ये वोल्टेज के रूप में जा रहा है, जैसे हम डाउनलोड मोड है, जिसको हम फोर्स मोड है, edl mode, हम कुछ भी बुला सकते हैं, यहाँ पर जा रहा है। और देखिएगा बहुत सारी लाइन में ये आपकी सेंसर्स आईसीयू में भी जा रहा है। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी जा रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये आईसी जो है यहाँ पर वीसीसी और ये वीडीडी, एसपीआई, यूआर्ट, ये जो आईसी आपकी यहाँ पर दिखाई दे रहा है U R R S T S, ये R F R F R F, तो ये एक एन एफ सी आई सी है, तो ये एक N F C I C में भी जा रहा है। और देखिएगा ये देखिए ये आपके, ये आपके सब तरह के आई टू सी कंपोनेंट पर जा रहा है, क्योंकि एक क्वालकॉम का डिवाइस है इसलिए यहाँ पर 2.2 के का रजिस्टर लगा हुआ है। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपको ये लाइन देखने को मिलेगी कि भैया मेरे ये रीज़न है कि ये कैपेसिटर पर जीआर आना चाहिए और चार्जर लगाकर इस कैपेसिटर पर आपको 1.8 वोल्टेज चेक करना है। अगर आपका ऑटो पोर्ट बन रहा है और अगर इस कैपेसिटर पर आपका जीआर नहीं आ रहा है, 1.8 वोल्टेज नहीं आ रहा है, तो मतलब ये समझिए कि आपके सेट में ऑटो पोर्ट बनेगा। ध्यान रखिएगा आपके सेट में ऑटो पोर्ट बनेगा। और यही रीज़न है कि आपके सेट आप इस आईसी को हीट करते हैं, सो बेसिकली हीट करने पर भी ये सेट ऑटो पोर्ट से हट जाता है। या फिर हम बात करें इस आईसी के साथ में, या इसको हम निकालते हैं, रिवॉल्व करते हैं, या शॉर्टिंग के टाइम पे ये आपका बेसिकली चला जाता है। तो दोस्तों आपको ना कभी भी अगर ऐसा कंडीशन आए तो हीट मत कीजिएगा। मैं ये कहूँगा कि इस आईसी को पूरा पत्रा निकाल कर, इसके आईसी को निकाल के पहले इसके एक एक कंपोनेंट का बाहर जीआर चेक कीजिएगा, चार्जर लगाकर इस कैपेसिटर पर 1.8 चेक कीजिएगा और आईसी को फिर से रिवॉल्व करके वापस लगाइएगा, ठीक है। और आपने चेक करना है आईसी लगाने के बाद में आउटपुट आ रहा है, क्योंकि दोस्तों ये आउटपुट दे या ना दे, इससे सेट ऑन होने का या ऑफ होने का कोई रीज़न नहीं है, बट क्योंकि इसके इन जो लाइनें हैं उस पर ये पूरी आईसी टिकी हुई है, पूरा फ़ोन टिका हुआ है, हर एक वोल्टेज का इन टिका हुआ है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। तो कैसा लगा ये वीडियो बताएगा ज़रूर, और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब, और वीडियो को लाइक और कमेंट कर जरूर कर देना, और इस चैनल पे सब्सक्राइब करना है, क्योंकि यार जो मिलेगा ना वो सोच नहीं पाओगे, क्योंकि जो मिलने वाला है ना वो सोच नहीं पाओगे, इसलिए और जुड़िए इस चैनल से। और अगर आपको एक ऐसे इंस्टीट्यूट से जुड़ना है जो आपका भरोसा जीते, एक ऐसे इंस्टीट्यूट से जुड़ना है जहां आप सोच रहे हैं यार मैंने वहां पैसे खर्च कर दिए यार, हर कोई रो रहा है 30 40 35, हर कोई रो रहा है 10 15 20 या 10 15 दिन वाले कोर्स या कोई सा भी कोर्स करके, अगर आपको लग रहा है डर लग रहा है, आप अपनी मेहनत की कमाई ला रहे हैं, आपको लग रहा है कि छोटा इंस्टीट्यूट भी लूट रहा है, बड़ा इंस्टीट्यूट भी लूट रहा है, अभी मैं जाऊँ कहाँ, मैं जाऊँ कहाँ, एक ऐसे इंस्टीट्यूट में जहाँ 3-4 लोग पढ़ाते हैं या ऐसे जो 25-30 पढ़ाते हैं, तो 25-30 वाले तो लूट रहे हैं। सो दोस्तों चलो मैं आपको एक ऑफ़र देता हूं, और ये ऑफ़र मेरे जीवन भर का रहेगा कि आपको आपकी पूरी फ़ीस लौटा दूंगा अगर आप ब्लैक पेस्टेड खुद से नहीं कर पाए, आपको आपकी पूरी फ़ीस लौटा दूंगा अगर आप सीपीयू नहीं कर पाए, आपको आपकी पूरी फ़ीस लौटा दूंगा अगर आप पावर नहीं कर पाए, आपको आपकी पूरी फीस लौटा दूंगा अगर आप स्कीमेटिक नहीं सीख पाए और आप नॉलेज नहीं ले पाए। पर एक बात ध्यान रखना, कोई भी कोर्स एक महीने का नहीं होता है, कोई भी कोर्स एक हफ्ते का नहीं होता है, ये कोर्स बहुत टाइम, लॉन्ग टाइम पे है, हमें इस पर मेहनत कर करके इसको हमें अचीव करना होता है। तो हम कभी नहीं कहते कि एक महीने में हम सिखा देंगे, हम जितना भी एक महीने में सिखाएंगे उसके बाद आपको हर महीने अपडेट आना पड़ेगा। भले ही आप 2 महीने बाद आइए, 1 महीने बाद आइए, या हर महीने आइए, या 3 महीने बाद आइए, या 4 महीने बाद आइए, और वो अपडेट के बाद ही आप अपने उस लेवल पे चले जाएंगे जिस लेवल पे आप सोचते हैं कि मैं जाऊं एक दिन। सो, इस वीडियो से, इस वीडियो को देखने के लिए, मुझे देखने के लिए, हमारे चैनल को देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। आपका दिन शुभ हो और अपनी लाइफ में वो जोश भर दो जो सामने वाला आपसे बोले कि यार ये बंदे में दम है। Thank you.
से थर्मिस्टर अभी तक कोई यूट्यूब में नहीं बताया होगा।
क्या नाम है आपका?
संतोष।
अभी आप क्या करने वाले हैं?
उसका सीपीयू निकल रहा हूँ।
कौन सा फ़ोन है ये?
M I Y Y one.
Y one है ये। जी। तो अभी आप इसका सीपीयू निकालने वाले हैं।
सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट। Thank you दोस्तों।